Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप केवल एक आलू से अपनी स्किन की सारी प्रॉब्लम को मिनटों में दूर कर सकते हो। अगर आप पार्लर जाते हो, पार्लर जाना भूल जाओगे। अगर आपने इस रेडमी को एक बार अपने लगा लिया तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देता है। फ्रेंड्स, आपकी स्किन टोन भी धीरे धीरे चेंज होने लगेगी। जी हाँ, केवल एक आलू से ही आपकी स्किन की सारी डलनेस को दूर कर मिनटों में स्किन को ब्राइट बनाने में हेल्प करेगा। तो आपको यहाँ पे फ्रेंड्स एक मीडियम साइज का आलू ले लेना है। आलू को अच्छे से क्रश कर लेना है। क्रश करने के बाद इसका हम जूस निकाल लेंगे। जूस हमारी स्किन को ब्राइट बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। स्किन की टैनिंग को दूर करेगा, काले दाग धब्बे, झाइयाँ, आंखों के नीचे डार्क सर्कल सबको मिनटों में दूर कर स्किन को ब्राइट बनाने में, स्किन को बिल्कुल खिला खिला बनाने में हेल्प करेगा। अगर आपने इसे एक बार लगा लिया, पार्लर जाना भूल जाओगे, महंगी महंगी क्रीम लगाना भूल जाओगे, आप मार्केट से महंगी क्रीम ला कर लगाना भूल जाओगे। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा एक बार। तो ये आलू का रस हमने ले लिया अपने फेस के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे हमें ले लेना है मसूर का दाल पीसी हुई। ये मैंने पीस के स्टोर करके रखा हुआ है, तो आप इसे ये पीस के रख सकते हो। तो यहाँ पे मसूर जो हम लाल वाला मसूर खाते हैं वो वाला ही दाल को आपको पीस के ग्राइंड करके रख लेना है। और ये हमारी स्किन को ना निखारने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। मसूर दाल के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, हमारी स्किन को टोन को धीरे धीरे फेयर करता है। अगर आप हफ्ते में तीन चार बार आप इसे लगाते हो, महीने भर में हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देता है। और यहाँ पे हम डाल लेंगे बिल्कुल द, जमी हुई दही, घर की जमी हुई दही ले लेनी है। आप चाहे तो मार्केट की भी दही परचेस कर सकते हो। आपको एक चीज़ ध्यान देना है फ्रेंड्स कि ज़्यादा खट्टी दही नहीं लेना है। और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। दही हमने इसलिए लिया है क्योंकि बहुत लोगों के स्किन होते हैं ना ड्राई होते हैं, गर्मी के मौसम में भी ड्राईपन होते हैं, तो उनके लिए तो एक खास रेडमी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए। जिनकी स्किन अगर ड्राई नहीं भी है तो दही हमारी स्किन को काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। स्किन ना धीरे धीरे आपकी सॉफ्ट, बच्चे जैसी सॉफ्ट हो जाएगी। स्किन को ब्राइट रहने में हेल्प करेगा। स्किन का कलर भी धीरे धीरे फेयर होने लगेगा। आपके आंखों के नीचे डार्क सर्कल है, बहुत लोगों के झाइयाँ होते हैं और काले काले दाग धब्बे स्किन पे हो जाते हैं, तो हमारी स्किन ना काफ़ी ज़्यादा अजीब सी लगने लगती है। धूप से आने के बाद स्किन में काफ़ी ज़्यादा टैनिंग आ जाती है, तो आप उसे मिनटों में दूर कर सकते हो इस पैक को लगा के। काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है। आप इसे अच्छे से अपने नेक पे एरिया में भी लगा सकते हो, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है फ्रेंड्स। आप देख सकते हो बहुत ईजी तरीके से मैंने अपने फेस में अप्लाई कर लिया। आप अपने आई के नीचे, अपने लिप पे सब जगह लगा सकते हो, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है फ्रेंड्स। जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ उन लोगों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करिएगा और जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि मेरा ऐसी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। क्योंकि मेरी जितनी भी वीडियो होती है फ्रेंड्स नेचुरल होती है। मैं कोई महंगी चीज़ नहीं बताती हूँ जो आप मार्केट से परचेस नहीं कर सकते हो। जो आपके घर में अवेलेबल है मेरा सारा उसी से ही वीडियो रिलेटेड रहता है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है फ्रेंड्स। मैंने ऐसे बहुत सारे वीडियो अपलोड कर रखे हैं, आप चाहे तो मेरे लिंक पे जाके चेकआउट कर सकते हो और हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देता है फ्रेंड्स।
तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, मैं आपको लाइव करके दिखा रही हूँ। मेरे स्किन में मैंने इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दिया था। पंद्रह मिनट के बाद आपको अपने हाथों से रोज़ वाटर का छींटा या फिर पानी का छींटा देकर आपको हल्के हाथों से मसाज करना है। ज़्यादा नहीं, बिल्कुल लाइट से मसाज देना। मसाज देने से क्या होता है ना, हमारी स्किन की काफ़ी अच्छा स्किन नेचुरल तरीके से ग्लो करने लगती है। स्किन काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होती है। जैसे हम अपने हाथों पैरों को मसाज देते हैं ना, वैसे हम अपने स्किन को भी मसाज देना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। मसाज देने से क्या है ना, हम अपने एज से एक साल छोटे लगने लगते हैं। स्किन की जैसे झुइयाँ झाइयाँ हो जाती है, रिंकल्स हो जाते हैं, वो सब मिनटों में दूर हो जाएगी। आपको हल्के हाथों से ही मसाज देना है, क्योंकि जब भी हम पार्लर जाते हैं ना तो हमारे मसाज काफ़ी ज़्यादा अच्छे किए जाते हैं। तो यहाँ पे आपको इसी तरीके से, इजी तरीके से आपको मसाज कर लेना है। उसके बाद आपको नॉर्मल पानी से अपने फेस को वॉश कर लेना। वॉश करने के बाद रिजल्ट देखोगे, मैंने अभी अपने फेस में कुछ भी अप्लाई नहीं किया, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ एक लाइक जरूर कर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।